नमस्कार दोस्तों, मैं रविंद्र एक बार फिर आपके साथ आपके अपने YouTube channel home garden पे दोस्तों। और हम सब्जियां उगा रहे हैं छत पर, अपने घर पर। सामने ये मूली उगी हुई है दोस्तों। तो आज मैं एक और वीडियो लाया हूँ vegetable gardening से संबंधित। और आज का थोड़ा सा अलग इसलिए है कि ये आप देख सकते हैं, ये हमने अपनी छत पर container में मूलियाँ उगाई हुई हैं। तो हुआ क्या कि जब हमने सीड लगाए तो ये अंकुरित हुए, तो यहाँ पर कुछ पक्षी ने खा गए। तो इनके बीच में जो गैप बचा हुआ है आप देख सकते हैं, इस गैप का प्रयोग हम आज करेंगे और इसके बीच में हम शलजम लगाएंगे। जी हाँ, शलजम बहुत ही अच्छी सब्जी है, आप देख सकते हैं। टोनिप शलजम काफ़ी पौष्टिक होती है और पेट के रोगियों के लिए रामबाण इलाज है। तो इनके जो आप गैप देख पा रहे हैं, इनके बीच में हम चाहें तो कुछ सीड शलजम के लगा सकते हैं। लेकिन इस वीडियो को बनाने का मेरा जो मकसद है वो है जी हाँ, मटर pee. और ये बहुत ही फेमस सब्जी है मटर पनीर, आपने सुनी होगी, आलू मटर, गोभी मटर, बहुत सारी मटर की सब्जियां बनती हैं। तो दोस्तों वैरायटी के हिसाब से हम आपसे बात करें तो मैंने पहले ही कहा है कि आप हमेशा बढ़िया क्वालिटी के सीड यूज़ करें घर पर जब भी सब्जी उगाएं, या खेत में जब आप उगा रहे हैं तो हमेशा अच्छी किस्म की सब्जियों के सीड ही यूज़ करें। पूसा की बहुत सारी हमारे यहाँ मटर की क्वालिटी है, तो आप उनमें से मटर लगा सकते हैं। और बहुत से मेरे फ्रेंड्स पूछते हैं क्या हम घर की मटर यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आप कर तो सकते हैं, लेकिन क्वालिटी उतनी बेटर नहीं आएगी जितनी मार्केट के जो सीड आते हैं उनसे आती है। लेकिन चलिए, तो मटर लगाने का जो तरीका है वो थोड़ा सा अलग है। आप सीड निकालिए और सीड को क्या करना है कि आपको लगभग 20 से 25 मिनट, वैसे सही समय 1 घंटा होता है, इन्हें पानी में आपको डालना है। आप देख सकते हैं ये मटर के सीड हैं और ये PMS green नाम से वैरायटी है। ये पहले से संशोधित बीज हैं जो हम आपको अक्सर बताते हैं। ये ऑलरेडी पहले से ही दवा से संशोधित किए हुए हैं। आपको इन सीड को क्या करना है कि पानी इनमें डालना है और पानी डालकर लगभग 1 घंटा आप इन्हें ऐसे ही छोड़ दीजिए। तो चलिए हम इनमें पानी भर देते हैं। ये लीजिए, मैंने इन सीड में पानी भर दिया है।
और इसे हम छोड़ देते हैं लगभग 60 मिनट, फिर मुलाकात होगी लगभग 60 मिनट बाद। लगभग 1 घंटे से ज़्यादा हो गया दोस्तों, और ये सीड अब भी पानी में भिगोए हुए हैं। तो मैं आपको बताऊं कि भारत में जो मटर लगाने का सही समय है अगैती किस्मों का, अगर आप जल्दी पैसा लेना चाहते हैं, महंगी सब्जी बेचना चाहते हैं, तो आप इसे लास्ट अगस्त सितंबर फर्स्ट वीक में बो दीजिए। वैसे इसका जो सही समय है वो लास्ट अक्टूबर और नवंबर के प्रथम सप्ताह है। दिसंबर चल रहा है तो आप जो लास्ट यानी कि बुवाई वाली किस्में हैं, लेट बुवाई की किस्में वो बो सकते हैं, लेकिन घर पर आप इन्हें आसानी से उगा सकते हैं। तो अभी भी हम लेट नहीं है, लेकिन सर्दी बढ़ गई है। तो ये भिगोने का मतलब यही है कि जितने भी हार्ड जो सीड होते हैं, जैसे सेम है या तोरी है या फिर लौकी है, अगर आप सर्दियों में उगाना चाहते हैं तो आप इन्हें भिगो लें और या भिगो कर ग्रो कर लें, जैसे लौकी या तोरई को। और ये सीड हैं जैसे चना है या मटर है, पहले तो गेहूं भी हम शाम को डाल देते हैं छत पर खुले में, और उससे वो थोड़े नम हो जाते हैं, उसके बाद उसकी बुवाई की जाती है। ठीक वैसे इसका ये सिस्टम है। इससे अंकुरण होने में थोड़ी आसानी होती है। ज़मीन पर जाते ही जो बीज है वो अंकुरण की प्रक्रिया शुरू कर देता है। तो हमारी ये प्रक्रिया शुरू हो गई। इस वीडियो को दिखाने का मेरा मतलब यही था। इसके बाद मैंने ये छत पर जो container बनाया हुआ है, इसी में हम इन सीड की बुवाई करेंगे। तो चलिए let's go. पानी को निकाल देना है और उसके बाद इन सीड को किसी कपड़े में डालें और इनका जो पानी है उसे साफ कर लें। पानी ऐसे आप सूख जाने दें और आपके सीड पानी रहित हो जाने चाहिए। ये तो मटर से मटर की दूरी दोस्तों करीब रहनी चाहिए आपकी 15 से 20 सेंटीमीटर, लगभग 0.75 फुट कह सकते हैं, 1 फीट से थोड़ा कम। लेकिन आप जब आप छत पर सब्जी उगा रहे हैं तो इनकी दूरी आप और कम कीजिए, लगभग 10 से 12 सेंटीमीटर। और इसका कारण ये है कि घर पर जो प्लांट होंगे हो सकता है थोड़े कमज़ोर हों, या फिर कुछ पक्षी जो बर्ड्स हैं वो आपके सीड खा सकते हैं, तो ये ध्यान रखें। इसलिए आप हमेशा सीड थोड़े से ज़्यादा लगाएं।
ये देखिए जो सीड है वो मैं लगा रहा हूँ और आप भी मटर को कुछ ऐसे ही लगा सकते हैं। बस मैं मटर डाल रहा हूँ और हल्के से ऐसे प्रेस कर दे रहा हूँ। ज़्यादा गहराई में आप मटर नहीं लगाएं, जिससे इन्हें ग्रो होने में परेशानी ना हो। ये लीजिए दोस्तों, मैंने जो सीड हैं वो आपके मटर के सभी लगा दिए हैं, आप देख सकते हैं। और फिर अब हम इन्हें हल्के हल्के से ऐसे मिट्टी से दबा देंगे। मटर कम पानी में होने वाला पौधा है, सब्जी है, और इसके लिए आप वाटरिंग कम करें, क्योंकि आप ज़्यादा वाटरिंग करेंगे दोस्तों तो ये ग्रो तो बहुत जल्दी हो जाएंगे, लेकिन ये बढ़ेंगे भी अच्छे। प्लांट आपका पत्तियां बहुत आएंगी लेकिन फलियां आपकी नहीं आएंगी। तो आप ध्यान रखें कि आप पानी का छिड़काव जो है इसमें कम रखें। इसके अलावा जो बीच में ये जगह बची है आप इसमें अपने धनिए उगा सकते हैं। तो मैं धनिए भी इनमें लगाए देता हूँ, क्योंकि धनिए एक ऐसा प्लांट है, हमारी सब्जी है जो बहुत जल्दी ग्रो हो जाती है और जब ग्रो होती है तो वो बहुत जल्दी काम भी आ जाती है। हमारी जब मटर तैयार होगी उससे पहले ही हम अपने धनिया हार्वेस्ट कर लेंगे। तो एक ही container में हम दो सब्जियां उगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, ये धनिया है, धनिया के सीड। और मैं अभी जो आपको राय दे रहा था कि आप हाइब्रिड सीड यूज करें vegetable में, लेकिन धनिया के लिए उल्टा है। धनिया जहाँ तक हो देसी उगाएं। देसी की जो खुशबू होती है उसकी बात ही निराली होती है। हाइब्रिड धनिया हरा होता है, बहुत अच्छा उगता है, लेकिन उसकी सुगंध बिल्कुल नहीं होती उसमें। और दूसरी बात, धनिया फोड़कर हम अक्सर उगाते हैं, लेकिन अगर सर्दियां आ गई हैं तो आप इसे बिना फोड़े उगाएं। इसका कारण ये है कि जो साबुत बीज से जो धनिया उगेगा वो बहुत ही अच्छा होगा, उसका जो प्लांट होगा बहुत ही मजबूत उगेगा दोस्तों। तो मैंने ये साबुत धनिया लिए हैं और जो हमारे बीच में जगह बची हुई है जहाँ हमने मटर लगाई है उनके बीच में, तो वहाँ पर मैं इस धनिए को बो देता हूँ। आप ऐसे हल्के हल्के गिराते हुए अपने धनिए के सीड बो दीजिए।
थोड़ी गहराई में बोए मैंने, क्योंकि अभी सर्दी है तो ये आसानी से ग्रो कर जाएंगे। तो ये हमारी आज दो सब्जियां हो गई दोस्तों, जिन्हें हम अपने छत के बगीचे पर container, पॉट, मटकों, बाल्टियों या जो भी आपके पास टूटा फूटा सामान हो उसमें आप इन दोनों को ग्रो कर सकते हैं। और धनिया ऐसा हर्ब है, ये दवाई के काम में भी काफ़ी आता है। तो मैंने आज आपको जो मटर उगाना बताया दोस्तों, उसमें केवल एक थोड़ी सी तकनीक मैंने आपको बताई कि जब भी आप सीड बोएं तो उसे भिगो लें। सीड हमेशा मटर के अच्छी क्वालिटी के यूज करें। दूसरी बात, फसलें हमेशा सीजन से उगाएं। अगर आप आउट ऑफ सीजन उगा रहे हैं तो फिर आपको बहुत ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत है। मटर में पानी कम चाहिए, धनिया में ज़्यादा चाहिएगा, लेकिन हमारा जो धनिया होगा वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का होगा क्योंकि अभी सर्दी है। तो ये हमने आज आपकी जो मटर और धनिया लगा दिया है। अब मैं इसमें हल्के सी वाटरिंग कर देता हूँ। बहुत हल्का हल्का पानी आपको डालना है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया है और आपको कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा। तो करते रहिए vegetable गार्डनिंग, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, Share कीजिए और आपकी अगर कोई सुझाव हो या कुछ क्वेरी हो तो बेझिझक लिख भेजिए मुझे। धन्यवाद। इन्हीं शब्दों के साथ फिर मुलाकात होगी किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you, धन्यवाद। मटर के सीड बताते बताते हम अपना काम तो भूल ही गए जो ज़रूरी था। ये जो यहाँ पर जगह है ये देखिए, हम इनके बीच में एक रो खींचकर अपनी शलजम लगाएंगे और शलजम हल्की सी गहराई में आप लगाएं, ज़्यादा नहीं। ये देख सकते हैं ये शलजम के सीड हैं। तो दोस्तों जहाँ भी आपके vegetable गार्डनिंग में कोई जगह बची हो तो वहाँ पर आप धनिए, शलजम, मूली, पालक, मेथी बिल्कुल डाल दें। जगह का भरपूर उपयोग करें क्योंकि हमारे पास container में जगह सीमित है, तो उसका दुरुपयोग ना होने दें, उस उपयोग करें। तो ये देखिए मैंने ऐसे ही डाल दिया, मैं यहाँ भी इन्हें ऐसे ही सेट कर दूँगा। तो आप भी ऐसा ही किया करें। धन्यवाद, फिर दोबारा से।